हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master। तो अभी हम बात करने वाले हैं स्टॉक ऑन Stockholm Titans और यहाँ पर Linkoping के बीच में होने वाले मुकाबले की। आज के दिन का तीसरा और चौथा मुकाबला है। प्लेइंग 11 पहले मुकाबले के लिए आ गई है और अभी के लिए जो मैं टीम आपको दूंगा वो फाइनल टीम ही होने वाली है। उसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, दो तीन प्लेयर्स आप चेंज कर सकते हो अगर आपको लगता है कि हाँ वो प्लेयर्स बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं तो ठीक है। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Stockholm Titans और यहाँ पर Linkoping के बीच में ग्यारह बारहवां मुकाबला, ढाई बजे पहला मुकाबला, सॉरी हाँ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मुकाबला जो लाइव होने वाला है, जो सबसे पहला मुकाबला साढ़े चार बजे और दूसरा मुकाबला साढ़े छः बजे आपको लाइव देखने को मिलेगा। टूर्नामेंट का ग्यारहवां और बारहवां मुकाबला है। Linkoping अपने चार में से दो मुकाबले जीती है, दो मुकाबले हारी है। Stockholm Titans अपने दोनों के दोनों मुकाबले हार कर आई है। pitch report की अगर आप बात करोगे अभी के लिए पिच आपने देखी है भैया, रन्स भी बन रहे हैं प्लस विकेट्स भी गिर रही हैं और यहाँ पर बॉलर्स भी बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। अगर बैट्समैन एक बार सेटल हो जाते हैं तब आपको ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा रहे हैं। Stockholm Titans की अगर आप बात करोगे, अपने लगातार दोनों मुकाबले हार कर आए हैं, परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा कुछ खास रही नहीं है। शशांक कदम चार रन की पारी दूसरे मुकाबले में ओपन करा। गोपाल कृष्णन को आप अगर रखना चाहते हो as a captain vice captain रख सकते हो। इस प्लेयर ने एक विकेट चटकाई पहले मुकाबले में, दूसरे मुकाबले में भी एक विकेट चटकाई। अनुगुला एच श्रीवास्तव आपके पास है, तेरह रन के साथ दो विकेट, जीरो रन के साथ एक विकेट। अरुण मुंगम अभी के लिए खेल नहीं रहा है, उनतीस और बीस रन की पारी इसने करी थी। गणेश जासूद भी नहीं खेल रहा है, ग्यारह रन के साथ एक विकेट इसकी थी। रामराज खेल रहा है, रामराज ने एक विकेट चटकाई थी पहले मुकाबले में। और यहाँ पर वेंकट भी खेल रहा है, वेंकट ने एक रन करा। अरुण ने यहाँ पर एक रन करा था पहले मुकाबले में, दूसरे मुकाबले में दो रन। धीरज राज दिगराज भी खेल रहा है, दो रन इसने करे थे। कुमार प्रशांतु भी खेल रहा है, चार और तीन रन की पारी। अब अगर आप आओगे, रामराज एक ओवर में एक भी विकेट नहीं, स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई। गोपाल कृष्णन दो ओवर में एक विकेट स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई। अरुण के अगर आप बात करो, एक ओवर में एक भी विकेट नहीं छिटकाई। गणेश एक ओवर में एक विकेट, सुशांत कदम एक ओवर में एक भी विकेट नहीं। अनुगुला आपके पास एक ओवर में एक विकेट, दिगराज आपके पास है चार बॉल्स में एक भी विकेट नहीं। नीचे अगर आप आओगे, माधवन रेड्डी खेल रहा है, ये प्लेयर दो टी टेन मुकाबले खेल चुका है, इक्कीस रन एवरेज दस की है, ओवर दो करवाए हैं, विकेट एक, इसीलिए इस प्लेयर को मैंने अपनी स्मॉल लीग में रखा हुआ है। प्लेयर बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। उसके बाद अगर आप नीचे आओगे, यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में कोई नया प्लेयर नहीं है। ऑलराउंडिंग सेक्शन में भी अगर आप देखोगे तो नया प्लेयर नहीं खेल रहा है कोई भी। इनकी बॉलिंग सेक्शन में एक प्लेयर है जो खेल रहा है, जो है Sanket Mahimkar, right hand batsman, right arm medium fast bowler. चार मैचेस जो टी ट्वेंटी के खेले उसमें नौ ओवर्स करवाए हैं, पंद्रह रन कर रखे हैं और यहाँ पर दो विकेट चटकाई हैं। परफॉर्मेंस इस प्लेयर की इतनी ज़्यादा कुछ खास रही नहीं है, इसीलिए इस प्लेयर को भी मैंने ड्रॉप करा है।
अब अगर आप लिनकॉपिंग की बात करोगे, लिनकॉपिंग अपने लगातार दो मुकाबले जीत कर आई है और लगातार अपने दो मुकाबले हार कर भी आई है। इतना ध्यान रखना, पिछला वाला मुकाबला बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग रहा था और बहुत मतलब क्लोज एनकाउंटर रहा था, एक रन से अपना मुकाबला हार कर आए। राहुल हलीम इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ओपन कर रहा है प्लेयर, ठीक है, इस वजह से इस प्लेयर को आराम से पिक कर सकते हो। और आदिल असगर को भी अगर पिक करना चाहते हो, ये भी आपके लिए बहुत आउटस्टैंडिंग प्लेयर है, इस प्लेयर को भी आराम से पिक कर सकते हो। अंकित नायक उन्नीस रन के उन्नीस रन, तैंतीस रन, एक रन और दो रन। आदिल असगर बीस रन, पाँच, बारह और बारह। सुदेश की अगर आप बात करोगे पच्चीस रन के साथ एक विकेट, उन्नीस रन के साथ एक विकेट। फिर उसके बाद असजद जावेद आपके पास है, लगातार विकेट चटकाई हैं इस प्लेयर ने, लगातार आपको रन कर कर देकर गए। साद खान की अगर आप बात करो पाँच रन पीछे मुकाबले में। नवीद अकबर तीन विकेट इसने चटकाई है पीछे मुकाबले में। कमरान रशीद ते दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट और जीरो रन। फिर उसके बाद अगर आप देखो सबीर अली सईद एक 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 विकेट और फिर दो विकेट और तीन विकेट, लगातार विकेट बहुत बढ़िया चटकाई है इस प्लेयर ने। एक चीज़ ये भी कर सकते हो कि सईद अली को भी आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देख सकते हो, बट वो ग्रैंड लीग में करना, स्मॉल लीग में नहीं। अब अगर आप नीचे आओगे, कमरान की अगर आप बात करो दो ओवर में एक भी विकेट नहीं, सुदेश एक ओवर में एक विकेट, स्टार्टिंग और डेथ में आकर बॉलिंग करवाई। शब्बीर अली सही दो तीन विकेट इसने झटका, इज्जत जावेद तीन विकेट, नवीद अकबर तीन विकेट इसने झटकाई है। अब अगर आप नीचे आओगे, यहाँ पर भी कई सारे नए प्लेयर्स खेल रहे हैं, जैसे आपके पास सी रविचंद्रन खेलता हुआ दिख रहा है आपको दो मैचेस में पच्चीस रन करें, बट इसने ओडीडी में रन करें, इस वजह से मैंने अभी के लिए इस प्लेयर को पिक नहीं करा है। ऑलराउंडिंग सेक्शन में मोइस खेल रहा है, मोइस को मैंने पिक करा है क्योंकि ये प्लेयर आपको बॉलिंग करवा कर देकर जा सकता है। आठ मैचेस में इसने सात विकेट चटकाई हैं और सत्तर रन कर रखे हैं, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए। उसके बाद अगर आप नीचे आओगे तो आपके पास यहाँ पर भी बॉलिंग सेक्शन में भी एक नया प्लेयर आपको खेलता हुआ दिख रहा है, जो है आतिफ मोहम्मद। पाँच पाँच मुकाबलों में दो ओवर और एक भी विकेट नहीं, तो इतना ध्यान रखना कि नए प्लेयर्स जितने ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बट मोइज़ आपके लिए बढ़िया प्लेयर है। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको टेलीग्राम पर जुड़ना है। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाला है, पर अभी के लिए इस मुकाबले में यही फाइनल टीम रहने वाली है जो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। आर हलीम बहुत बढ़िया पिक है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा प्लेयर अगर आप बहुत ज़्यादा सेफ जाना चाहते हो आदिल असगर के साथ जाओ, बट मैं रिस्क लेकर एम रेड्डी के साथ जा रहा हूँ क्योंकि एम रेड्डी बॉलिंग बैटिंग दोनों करवा सकता है, ठीक है। इसीलिए मैंने यहाँ पर अगर आप देखोगे ना छः पाँच का रेशियो आपको अटपटा सा भी लगेगा, बट यहाँ पर लिनकॉपिंग के पाँच ही प्लेयर्स मुझे ज़्यादा बढ़िया लगे हैं। ए जावेद आपके पास है, जी दतारिया आपके पास है, देखो रखना ही पड़ेगा। ए नायक आपके पास है क्योंकि यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में और कोई प्लेयर है नहीं। आप सईद खान को रख भी लोगे कोई मतलब बनता नहीं है, सी रविचंद्रन को रख लोगे कोई मतलब वैसे बनता नहीं है, बट हाँ रिस्क लेकर ग्रैंड लीग में आप और स्मॉल ग्रैंड लीग में भी जीत अतारिया की जगह यहाँ पर सी रविचंद्रन आराम से रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वाई श्रीनिवासन आपके पास है, आर नदार आपके पास है, रखा हुआ है आर नदार और एम मोइस को रखा हुआ है। मोइस आपको बॉलिंग करवा कर देकर जाएगा। के रशीद, फिर उसके जी प्रशांति आपके पास है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना, मैंने मोहम्मद लिया, मैंने डी ढोंडिया लिया है। वैसे ढोंडिया का भी कोई मतलब नहीं बनता लेने का, इस प्लेयर ने भी इतना कुछ ज़्यादा खास करा नहीं है, बट आपके पास कोई ऑप्शन है नहीं, इसीलिए यहाँ पर क्योंकि तीन बॉलर रखने ही रखने हैं, ज़बरदस्ती के लिए ए मोहम्मद को रखने का कोई मतलब बनता है नहीं, इसीलिए मैंने डी ढोंडिया को रखा हुआ है। ऐसे ही अगर आप देखोगे यहाँ पर जी दतारिया की जगह अगर आप रखना चाहते हो सी रविचंद्रन को सिंपल सीधा रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अभी के लिए मैं यहाँ पर जी दतारिया के साथ ही जा रहा हूँ, ज़्यादा रिस्क ले नहीं रहा हूँ। कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी अगर आप देखो, वाइस कैप्टेंसी थोड़ी सी रिस्की है, बट अब अगर जैसे जैसे टाइम कम हो रहा है मुकाबले के लिए, वैसे वैसे देखना वाई एच श्रीनिवासन की वाइस कैप्टनसी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। और अब यहाँ पर आप मुझसे पूछोगे क्या डिफरेंशियल पिक्स बता दो वाइस कैप्टनसी के, तो, तो ए नायक आपके पास है, आर हलीम आपके पास है, ये प्लेयर्स ऐसे हैं जो आपके लिए गेम चेंजर हो सकते हैं। और के रशीद ऑब्वियस सी चॉइस है आपके पास, के रशीद को आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो ग्रैंड लीग में, ठीक है। सबसे पहली टीम की अगर आप बात करोगे कैप्टनसी यहाँ पर A Javed, vice captaincy A Naik, यहाँ पर ये थोड़ी सी रिस्की टीम है, आदिल, फिर उसके बाद आर हलीम। आदिल का मेरा भी रखने का मन है वैसे। एस खान आपके पास है, Moiz, Y H Srinivas, R Nadar. R Nadar को ड्रॉप कर कर अगर आप रखना चाहते हो यहाँ पर, मतलब जो दूसरी टीम है वहाँ पर आप आदिल असगर को भी रख सकते हो, के रशीद, डी ढोंडिया और उसके बाद यहाँ पर जी प्रशांति। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small grand small grand league और ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। दूसरी टीम की अगर आप बात करो, यहाँ पर मैं ये कह रहा हूँ आर नदार को ड्रॉप कर कर अगर आप रखना चाहते हो तो यहाँ पर पिक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आदिल असगर बहुत ज़्यादा सेफ है और रामराज नदार से तो ज़्यादा ही सेफ है, इतना ध्यान रखना। आर हलीम आपके पास है, फिर उसके बाद M Reddy, A Naik, captaincy A Javed, G Dataria आपके पास है, M Moiz vice captaincy Y H Srinivas, उसके बाद के रशीद, डी ढोंडिया और यहाँ पर जी प्रशांति। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।